भारत का मिशन मून इतिहास रचने के बेहद करीब है। महज एक दिन बाद यानी कि बुधवार को शाम छह बजकर चार मिनट पर जैसे ही घड़ी की सुइयां पहुंचेंगी, चांद पर इतिहास रचा जाएगा। हिंदुस्तान का Chandrayaan 3 चांद पर उतरने के लिए सॉफ्ट लैंडिंग करेगा। जैसे जैसे वक्त बीत रहा है, देश की बेसब्री बढ़ती जा रही है। हर किसी की नजरें इसरो वैज्ञानिक वैज्ञानिकों की ओर टिकी है, जो 38 दिनों से इस मिशन को सफल बनाने में दिन रात जुटे हुए हैं। एक ओर वैज्ञानिकों की मेहनत है, उनकी लगन है, तो दूसरी ओर देशवासियों की प्रार्थना है, उनकी दुआएं हैं। हर कोई प्रार्थना कर रहा है कि Chandrayaan 3 का मकसद पूरा हो जाए और 23 तारीख को यह उम्मीद की जा रही है शाम छह बजकर चार मिनट जैसे ही होगा तो ये सॉफ्ट लैंडिंग करेगा। हालांकि ये पहली बार होगा अगर ऐसा कुछ होता है, लेकिन उम्मीद की जा रही है कि इस बार ये सफल हो। चंद्रयान 2 से हमने बहुत कुछ सीखा है। तो चांद अब दूर नहीं है, काउंटडाउन शुरू हो चुका है। अब बस जरा सा समय, कुछ घंटे बाकी हैं और कल जैसे छह बजकर चार मिनट होगा वैसे ही यह स्पष्ट हो जाएगा कि इस मिशन का क्या होगा, हमारे इस मिशन मून की क्या स्थिति होगी। लैंडिंग का वक्त है छह बजकर चार मिनट, यानी कि अब से 28 घंटे 44 मिनट और अब सेकंड दर सेकंड ये कम होता चला जा रहा है वक्त। बस इतना वक्त बाकी है और वैज्ञानिकों की नजर लगातार बने हुए है, क्योंकि अब तक जो मिशन है वो सक्सेसफुल रहा है। यहां तक कि जो चंद्रयान 2 का ऑर्बिटर है उससे संपर्क साध लिया गया है और Chandrayaan 3 सॉफ्ट लैंडिंग करे। पिछली जो गलतियां हैं उसको देखते हुए बहुत सारे बदलाव, व्यापक बदलाव इस बार Chandrayaan 3 इस मिशन में किए गए हैं। ये चांद के दक्षिणी ध्रुव में उतरेगा, ये साउथ पोल में उतरेगा, जहां पर अब से पहले कोई नहीं उतरा। मकसद यह है कि वहां की इंफॉर्मेशन जुटाना और अब चांद दूर नहीं है, यही सब कह रहे हैं।
तस्वीरें लेकर के मेमोरी में जो तस्वीरें हैं उनका तुरंत मिलान होगा, ताकि जो है ये जो उतार है वो एकदम जो है एज प्रिस्क्राइब्ड रूप में हो। और हम पूरी उम्मीद करते हैं कि उतार जो है बहुत सफल होगी। यद्यपि वो 15 मिनट या 19 मिनट जिस दौरान ये अपनी कक्षा से निकलकर चंद्रमा की ज़मीन पर उतरेगा, उस क्षण ये पूरी तरह से ऑटोनॉमस मोड में होगा और उस समय किसी का कोई भी कंट्रोल नहीं हो सकता है। और देखना ये है कि हर तरह से ये लैस है और उम्मीद है कि ये उतार जो है सफल होगी।
जब भी जो भी प्रयास होता है तो जो प्रयास करता है वो तो अपना हंड्रेड परसेंट देता है। तो फिर भी देखिए टेक्नोलॉजी के बारे में किसी का भी हंड्रेड परसेंट बोलना मतलब बोलते हैं साइंस कभी फेल नहीं होती है, लेकिन टेक्नोलॉजी फेल हो ही सकती है। लेकिन हम बहुत ही अ, मतलब आशा रखते हैं कि हमारा ये जो लैंडिंग है ये सक्सेसफुल होगा।